हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है इस चैनल में। आज के इस लेक्चर में हम चर्चा करेंगे BPSC TRE 3.0 PGT MATHS की तैयारी से संबंधित कुछ बातें। आइए शुरुआत करते हैं इस सेशन को। इसमें हम चर्चा करेंगे कि तैयारी के लिए फाइनल टच की स्थिति क्या बनेगी, लगातार बढ़ते हुए तिथियों से आपका तैयारी किस प्रकार प्रभावित होगा, किस रूप में आपको तैयारी करनी चाहिए, प्रैक्टिस से संबंधित बातें और भी बहुत सारी बातें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन को। सबसे पहले चर्चा करना चाहेंगे हम गेस्ट फैकल्टी को मिलने वाले मार्क्स पर और इससे तैयारी कैसे प्रभावित होगी आप लोगों को, इसको समझने की ज़रूरत है। जैसा कि माननीय उच्च न्यायालय ने आदेश दिया है कि गेस्ट फैकल्टी को प्रत्येक वर्ष के लिए पाँच मार्क्स मिलेंगे और महत्तम मार्क्स की संख्या पच्चीस होगी, यानी मैक्सिमम पच्चीस मार्क्स उनको मिलेंगे। तो निश्चित रूप से कट ऑफ पर प्रभाव इसका पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ये सबों के लिए होगी। गेस्ट फैकल्टी का 25 नंबर मिलना सिर्फ एक विद्यार्थी को प्रभावित करेगा ऐसा बात नहीं है। जितने अपीयर होंगे परीक्षार्थी उन सबों के मार्क्स पर प्रभाव पड़ेगा। तो इसके चलते तैयारी में कोई बाधा नहीं होनी चाहिए, मन में कोई हीन भावना नहीं आनी चाहिए कि गेस्ट फैकल्टी को 25 नंबर मिल जाएगा तो सब वही लोग आएंगे। सब वही लोग कैसे आ सकते हैं? उनकी संख्या और रिक्तियों की संख्या में बहुत अंतर है। हाँ, ये मान के चला जा सकता है कि उनके लिए बहुत सारी पॉजिटिव बातें होंगी। जो गेस्ट फैकल्टी हैं उनको 25 नंबर पहले से मिल जाएगा और चूंकि वो पढ़ाने का कार्य कर रहे हैं तो ये संभावना बनती है कि उनका कंसेप्ट का लेवल कुछ अलग हो या सवाल आपसे ज़्यादा बनाएं। तो वैसे परिस्थिति में आपको चाहिए कि आप लगातार फोकस्ड रहें अपने स्टडी पर, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करें, लेकिन इसको ज़्यादा टेंशन में लेने की ज़रूरत नहीं है, तनाव में आने की ज़रूरत नहीं है। ये पॉइंट आपको आपकी तैयारी में बहुत ज़्यादा बाधा नहीं बनने वाली है। ये सिर्फ मन का सोच है कि किसी को 25 नंबर ज़्यादा आ जाएगा तो हम उसी स्थिति में पिछड़ जाएंगे। ये बिल्कुल गलत बात है, ऐसा होना ही नहीं चाहिए। आप देखे हैं हाल फिलहाल में अभी नीट का रिजल्ट आया है जिसमें 720 में से 720 नंबर लाने वालों की संख्या पर बहुत बवाल मचा हुआ है, बहुत ज़्यादा हुआ है।
सच्चाई जो हो, <clears throat> लेकिन पिछले साल भी तो तीन विद्यार्थी 720 में 720 लाए थे। कहने का मेरा मतलब यह है कि अगर पढ़ाई पर आप फोकस्ड रहेंगे तो ये 25 नंबर किसी को मिलना बहुत बड़ा फैक्टर नहीं बनेगा। अगर आप पूरा फोकस रहते हैं अपने स्टडी पर, एक एक चैप्टर के कंसेप्ट पर, तो निश्चित रूप से आपका स्कोर अच्छा होगा। तो अब सवाल उठता है कि अब बदलते परिवेश में या परिदृश्य में किस प्रकार से PGT MATHS की तैयारी किया जाए। तो सबसे पहले तो आपको ये समझना चाहिए कि यहाँ पर आपको कंपटीशन <clears throat> level high होगा। <clears throat> यदि हम बात करें नाइन टेंथ की, तो उसमें बहुत सारे लोगों की पढ़ाई पीजी तक तो रहती है, लेकिन जनरल कंपटीशन की तैयारी करने के कारण उनका सब्जेक्ट मैटर से फोकस थोड़ा कम हो जाता है। लेकिन जो PGT MATHS की तैयारी कर रहे हैं, ऑलमोस्ट उनको मैथ्स पर अच्छी पकड़ है। <clears throat> तब ऐसी स्थिति में आप अपनी तैयारी को किस रूप से आगे बढ़ाएंगे कि आपका सिलेक्शन हो, चयन हो जाए। तो इस संबंध में हमारा सबसे बढ़िया सजेशन ये होगा कि आप पूरे चैप्टर को एक बार एनसीईआरटी से ज़रूर पढ़ लें। अगर पढ़ा हुआ है तब भी बारीकी से उसको पढ़ें। और एनसीईआरटी बुक में आप देखे होंगे कि चैप्टर के अंत में या चैप्टर के बीच-बीच में कॉर्नर बना कर कर करके या ब्लॉक बना कर करके कुछ अच्छे अच्छे तथ्यों को रखा गया है। उन तथ्यों को आप एक बार ज़रूर देख लें, हो सके तो उसका एक संग्रह कर लें, क्योंकि अभी आपके पास पर्याप्त समय है, आप ऐसा कर सकते हैं। वहाँ से आपको दो चार सवाल बढ़ जाने की संभावना है और यही दो चार सवाल आपका डिसीजन मेकिंग टूल्स बनेगा, डिसाइडर फैक्टर बनेगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स इस बात को लेकर हमेशा चिंता में रहते हैं कि क्या एनसीईआरटी की पुस्तकें पर्याप्त है। अब इस बात का जवाब क्या होना चाहिए, बड़ी मुश्किल है देना, लेकिन ये बात तो तय है कि ये निर्णायक भूमिका में जरूर रहेगा। एनसीईआरटी की पुस्तकें पर्याप्त है अथवा नहीं, ये तो पूर्ण रूप से नहीं कहा जा सकता, क्योंकि प्रैक्टिस करने के लिए सवाल तो चाहिए ही, और एनसीईआरटी में क्वेश्चंस की संख्या कम होती है, ये आप जानते हैं। लेकिन जहाँ तक बात है कंसेप्ट मेकिंग की, तो हमारे हिसाब से एनसीईआरटी की पुस्तकें पर्याप्त है।
निश्चित रूप से पर्याप्त है। दस विभिन्न किताबों को पढ़ने से अच्छा है एक किताब को दस बार पढ़ लिया जाए। यदि आप एनसीईआरटी की किताब को दस से ज़्यादा बार पढ़ लेते हैं, तब आपको वास्तव में उसमें दिए हुए फैक्ट्स में या उसके फैक्ट्स के बारे में आप मंथन करने की स्थिति में आ जाते हैं और वहाँ से आपको मज़ा आने लगता है कि जिस चीज़ को हम पहले क्या समझ रहे थे, अब उसका क्या अर्थ निकल रहा है। तो आपका एक गोल सेटअप होनी चाहिए कि कम से कम प्रतिदिन एक दो चैप्टर को तो ज़रूर पढ़ें, पूरा पढ़ें, शुरू से लेके अंत तक पढ़ें। सवाल बनाने के लिए समय अलग होना चाहिए और उसके टेक्स्ट को पढ़ने का समय अलग होना चाहिए। तो एनसीईआरटी की पुस्तकें हमेशा से पर्याप्त रही है। कंपटीशन का लेवल चाहे जो हो जाए, लेकिन सवाल बनाने में आपको इसका कंसेप्ट निश्चित रूप से मदद करेगा। यदि हम T R E one point zero और T R E two point zero की बात करें तो पर्याप्त मात्रा में एनसीईआरटी से डायरेक्ट सवाल पूछे गए हैं। खास करके T R E two point zero में तो बहुत ही ज़्यादा सवाल एनसीईआरटी से डायरेक्ट पूछे गए, डिजिट डिजिट सहित पूछे गए, कंसेप्चुअल सवाल भी पूछे गए, लॉजिकल प्रॉब्लम जो बनाए जा सकते थे एनसीईआरटी के फैक्ट्स पर वो भी बनाए गए। तो मिला जुला कर मिला जुला कर सारांश यह हुआ कि एनसीईआरटी की पुस्तकें पर्याप्त ही नहीं, यह अमृत है। इसके एक एक लाइन में कुछ बात है, एक एक लाइन सफलता के मार्ग को प्रशस्त करेगा। तो हम उम्मीद करते हैं कि आज से आप एनसीईआरटी पढ़ना जरूर शुरू कर देंगे। निश्चित रूप से एनसीईआरटी को पढ़ना ही चाहिए, आपको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना चाहिए। टीआरई वन और टीआरई टू के प्रश्नों में क्या समानता है, यदि हम इस पर चर्चा करें तो एक बात स्पष्ट तौर पर निकला कि टीआरई वन और टीआरई टू में कंसेप्चुअल प्रॉब्लम की संख्या लगभग 20 प्रतिशत रहा। कंसेप्चुअल प्रॉब्लम का मतलब हुआ कि आप कंसेप्ट को लेकर के चलें। जैसे मान लीजिए कॉम्प्लेक्स नंबर में टीआरई 2.0 में सवाल पूछा कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा। इस टाइप के सवाल जनरली किताब में कम मिलते हैं प्रैक्टिस करने के लिए, और कोई एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि इस टाइप के सवाल भी पूछे जा सकते हैं, लेकिन ऐसा पूछा गया। थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स की संख्या कितनी होगी, ये सब कंसेप्ट पर आधारित प्रॉब्लम था। टीआरई 1.0 में कैलकुलेटिव था, तो टीआरई 1.0 में जिस चैप्टर से कैलकुलेटिव सवाल था, टीआरई 2.0 में उसी चैप्टर से कंसेप्चुअल सवाल था। ये एकदम बिल्कुल आकलन जो है पूरे 80 सवाल पर किया हुआ है। 80 सवाल टीआरई वन और 80 सवाल टीआरई टू में।
डिफरेंशियल इक्वेशन में जो सवाल कैलकुलेटिव था टी आर ई वन में, वही सवाल कंसेप्चुअल आ गया T R E two point zero में। T R E one point zero में जो कंसेप्चुअल था उस पर कैलकुलेटिव आ गया टी आर ई टू में। मतलब BPSC PGT MATHS के लिए जो क्वेश्चन सेट कर रहे हैं उनके माइंड में ये गेम चल रहा है कि कुछ टॉपिक को लॉजिकली बेस्ड बनाया जाए, कुछ टॉपिक को कैलकुलेटिव बनाया जाए और कुछ टॉपिक को हाईली थिंकिंग अप्रोच पर रखा जाए। ये सब आप भी आकलन कर सकते हैं यदि टी आर ई वन और T R E two point zero के सवाल को आप अच्छे से आकलन करें। क्योंकि आप खुद पीजी होल्डर स्टूडेंट्स हैं, आप में इतनी क्षमता है कि आप डिसीजन ले सकें। हमारे हिसाब से अभी आपको वन और टू के मिश्रण पर ध्यान देना चाहिए, यानी लॉजिकल पोर्शन तो एकदम मजबूत होनी चाहिए और कैलकुलेशन में जरा सा भी आप में त्रुटि नहीं आए, जरा सा भी त्रुटि ना हो, मतलब पर्याप्त मात्रा में प्रैक्टिस होनी चाहिए। Practice makes a man perfect, ये पहले भी सही था, आज भी सही है और भविष्य में भी सही होगा। तो आप इस पॉइंट पर विशेष फोकस करेंगे कि लॉजिकल पार्ट को एक जगह अलग तैयार करें, कैलकुलेटिव, कैलकुलेटिव प्रॉब्लम को एक बार एनसीईआरटी में दाग लगाएं और फिर पुनः उसको बना, बार-बार बनाने का प्रयास करें। आपको पता चल जाना चाहिए कि किस सवाल में किस प्रकार का अप्रोच लगाना चाहिए। एक और पॉइंट है जिस पर चर्चा करना बेहद ज़रूरी है, BPSC TRE PGT MATHS में ट्रिक्स की क्या भूमिका है। निश्चित रूप से ट्रिक्स सवाल को जल्द बना देने में सक्षम होता है, लेकिन ये आप भी जानते हैं कि ट्रिक्स कुछ और नहीं बल्कि एब्सेंस ऑफ स्टेप्स होता है। कुछ सवाल को आप ट्रिक्स के माध्यम से कर सकते हैं। ट्रिक्स को जहां भी आपको अवेलेबल है, जिस रूप में अवेलेबल है, उसको एक जगह तो नोट आपको कर लेना ही चाहिए। चार से पांच सवाल तो निश्चित रूप से इसमें आपको फायदा कर सकता है। लेकिन ये अगर आप डिपेंडेंसी बना लेते हैं कि ट्रिक्स के माध्यम से ज़्यादा सवाल आएंगे, शॉर्टकट तरीके से हम बनाएंगे, तो ये आपके लिए घातक हो सकता है। यह वही ये नाइन टेंथ के लिए उपयोगी हो सकता है, लेकिन इलेवन ट्वेल्व के लिए ये घातक हो सकता है। आप इलेवन ट्वेल्व के सवाल को जब देखेंगे, जो टी आर ई वन और टी आर ई टू में अभी हम चर्चा कर रहे थे, तो आपको स्पष्ट पता चलेगा कि मात्र पाँच से दस परसेंट सवाल ही ऐसे हैं जिसको डायरेक्ट ट्रिक्स से बनाया जा सकता है। ट्रिक्स का मतलब हो गया दो तीन प्रकार का। कुछ ट्रिक्स तो वास्तव में रिजल्ट्स होते हैं, जैसे टी आर ई टू में पूछा गया कि इलिप्स का एरिया क्या होगा, pi A B square unit, तो ये ट्रिक्स नहीं है, उसका रिजल्ट ही है।
ट्रिक्स हुआ कि किसी सवाल को आप दूसरे अंदाज में बदल के बना रहे हैं, कुछ पुटिंग एंड गेटिंग कर ले रहे हैं, जैसे नाइन टेंथ में अक्सर हाँ होता है परसेंटेज के सवाल में, प्रॉफिट एंड लॉस के सवाल में कुछ अलग से पुट किए, सवाल बन गया। ऐसे स्थिति में हम आपको सलाह देंगे कि मैथमेटिकल इंडक्शन का कंसेप्ट आपके लिए सहायक होगा, जो न सिर्फ ट्रिक्स की भूमिका अदा करेगा बल्कि सवाल के आंसर्स को छांटने में भी आपको काफ़ी मदद करेगा। तिथियों के बढ़ने से परीक्षा परिणाम क्या प्रभावित होगा, ये सबसे जटिल मुद्दा है। पहले तय था कि 27 से 30 जून के बीच परीक्षा होगी, तो आप लोगों का तैयारी उसी लेवल में चला गया। कुछ लोग डीपली न पढ़ कर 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 करके ऊपर ऊपर सारे चैप्टर्स को पढ़ लिए, लेकिन जब अब डेट बढ़ गया है तब आपको चाहिए कि आप डिटेल स्टडी करें, क्योंकि ये हमारे और आपके हाथ में है नहीं कि एग्जाम कब होगा। हम देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग तिथि को लेकर असमंजस की स्थिति में आ जाते हैं कि तिथि बढ़ गया है, अब तैयारी हमारी प्रभावित हो जाएगी। तो मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि ये सब तो जूनियर सेक्शन के लिए लागू होता है। आप मैच्योर्ड पर्सन हैं, पीएचडी होल्डर हैं, पीजी होल्डर हैं, ग्रेजुएट लेवल के मैथमेटिक्स को आपने बढ़िया से पढ़ा है और किसी भी परिस्थितियों में आप जूझने की क्षमता आप में अधिक है, अधिक नहीं सर्वाधिक है, तो आप तिथि को लेकर परेशान ना हो, बिल्कुल ही परेशान ना हो। परीक्षा जब होना होगा तब होगा, लेकिन अगर तैयारी छूटती है तो परेशानी आज परीक्षा हो जाने में भी होगी, कल परीक्षा होगा तब भी होगा, और दस दिन बाद परीक्षा होगा तब भी परेशानी होगा। परेशानी उन्हीं को होती है जिन्हें लगता है कि अब तिथि बढ़ गया तो हम कंसेप्ट भुला जाएंगे या हमारी तैयारी में मानसिक असर पड़ेगा। लेकिन जो लोग दृढ़ प्रवृत्ति के होते हैं, जिसको बोलते हैं ना hard working as well as smart working, तो उन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। हाँ, ये तय है कि कट ऑफ तो हाई जाएगा, इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है। जब समय मिला है तो सब लोग फोकस्ड हो जाएंगे। जिनको एक आध दो चैप्टर कमज़ोर रह भी गया है वो उस चैप्टर को मजबूत कर लेंगे, क्योंकि बच्चे तो हैं नहीं। अगर किन्हीं को लग जाएगा कि हमारा ये चैप्टर कमज़ोर हो गया है तो उसको सेल्फ स्टडी कर करके भी उसको आगे बढ़ा देंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो बढ़ती हुई तिथियों के कारण ये समस्या तो आपको मिलेगी, लेकिन उसके चलते पढ़ाई छोड़ दें, पढ़ाई कम कर दें, ये तो और बिल्कुल मतलब अनैतिकतापूर्ण अनैतिकतापूर्ण विचार हो जाएगा, एकदम अनैतिक बातें हो जाएगी। ये उम्मीद ही नहीं किया जा सकता है इस तरह की बातें। तो इन सब चीज़ों को लेकर न ज़्यादा गॉसिप करें, न ज़्यादा इस पर चर्चा करें और न ही ज़्यादा किसी और वीडियो वगैरह देखने की आवश्यकता है। वो लोग आपको उससे, उन सब बातों से आपको डाइवर्ट हो जाने की मार्ग खुल जाएगी। तो आपको डाइवर्ट नहीं होना है, हर हाल में आपको फोकस्ड रहना है। Choose only one target and try to hit the target. Target को हिट करना मकसद होनी चाहिए। मकसद ये नहीं होना चाहिए कि गवर्नमेंट क्या कर रही है, डेट क्यों बढ़ा रही है, ये उसका मसला है। हाँ, ये अलग बात है कि सरकार ये गलत कर रही है, बिल्कुल गलत कर रही है, लेकिन इसको सोचने के लिए अभी पर्याप्त समय नहीं है आपके पास। ये डू और डाई वाली पोजीशन है। इस पोजीशन में आपको हमेशा तैयार रहना होगा, कब एग्जाम का डेट दे दे। यह भी हो सकता है कि दस दिन के अंदर सारी प्रक्रिया को कर ले, तब ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे। इसलिए लगातार फोकस्ड रहें। हमारा एक ही बात कहना है कि प्रत्येक चैप्टर से आप दस सवाल को तो बनाने का प्रयास करें ही प्रतिदिन, यानी एक सौ सवाल तो आप प्रतिदिन बना ही सकते हैं, तो दस चैप्टर को आप एक दिन में टच कर सकते हैं और आप में इतनी क्षमता है। अगर आप चाहते हैं कि नहीं हम बीस चैप्टर को एक दिन में रिवाइज करें तो पाँच पाँच सवाल चुनिए। अगर आप सौ सवाल बनाने में आपके, आप बनाने के लिए आपके पास पर्याप्त समय नहीं है तो एक एक सवाल बीस चैप्टर से बनाइए, बीस सवाल बनाइए, दस ही सवाल बनाइए, दस चैप्टर से बनाइए, लेकिन मिसलेनियस प्रॉब्लम बनाना ही होगा, हर हाल में बनाना होगा। मिसलेनियस प्रॉब्लम न सिर्फ आपके फास्ट रिवीजन को मजबूत करेगा, बल्कि आपके अंदर एक डेप्थ लाएगा, आपके प्रॉब्लम बनाने के अंदाज को बदलेगा, कैलकुलेशन में हो रही गलतियों को सुधारेगा। इसलिए मिसलेनियस प्रॉब्लम को तो बिल्कुल एकदम रूटीन वर्क के रूप में लीजिए। उम्मीद है कि आप बहुत सारी बातों को अच्छे से समझे होंगे और BPSC TRE 3.0 PGT maths की तैयार तैयारी के लिए कुछ अलग प्रकार का जोश आपके अंदर आएगा। ये उत्साह बनी रहनी चाहिए। जिसके पास उत्साह है जीत उसी की होगी। एक कहावत भी है देहात में कि संकोची व्यक्ति के सफलता में सदा संदेह रहता है। संकोच किसी बात की नहीं होनी चाहिए। आप लगातार पढ़ते रहें, फॉर्मूला को प्रतिदिन रिवाइज करते रहें, मिसलेनियस प्रॉब्लम को बराबर बनाते रहें, एनसीईआरटी के प्रत्येक एक्सरसाइज को महत्व दें। एक्सरसाइज के अंत में जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस दिए हुए हैं उनका तो आंसर तक याद हो जाना चाहिए।
चैप्टर के अंत में जो मिसलेनियस प्रॉब्लम है उस पर बारीकी से पकड़ होनी चाहिए। समय मिलता है तो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर पर फोकस्ड होना चाहिए, फोकस करना चाहिए। और प्रैक्टिस के लिए कौन सी किताबें पर्याप्त है तो इसके लिए कुछ ज़्यादा नहीं कहा जा सकता है। जहाँ से आपको ऑब्जेक्टिव सेट मिले वहाँ से आपको बनाना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में ऑब्जेक्टिव प्रॉब्लम्स पर फोकस्ड हो जाना चाहिए। ट्वेल्व में आपको एनसीईआरटी में ऑब्जेक्टिव मिलेगा, लेकिन इलेवेंथ वाले पोर्शन में नहीं मिलेगा। तो इलेवेंथ वाले पोर्शन में आपको ज़्यादा समस्या है, यानी algebra, coordinate geometry, set theory, trigonometry, इसके ऑब्जेक्टिव्स की संख्या एनसीईआरटी में न के बराबर है। एग्जाम्पलर में मिलेगा कुछ, लेकिन ट्वेल्व वाले पोर्शन में है। तो आप प्रयास करें कि कहीं से आपको कोई सेट मिले। हम समझते हैं कि बहुत सारी बात को आपने, आप नोटिस आज किए होंगे और आप अपनी तैयारी को बिल्कुल नए अंदाज में ले जाएंगे। वीडियो को अंत अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।